आज 31 जर्वेरी 2018 दिन बुद्दवार चंद ग्रहन के वेदकाल का प्रारम्ब सूरुदय के साथ ही सुरू हो चुका है वेदकाल में भोजन करना वर्जित है भोजन नहीं करना चाहिए ऐसा सुनकर आप हैरान हो गए ऐसा सुनकर आपके रूंग्डे खड़े हो गए आपके मन में विचार भी उठने लगे होंगे कि क्या वेदकाल में और क्रहन के मोक्ष तक यानि की रात भी आट बच के 42 बिनट तक हमें भोजन नहीं करना है जी हाँ बिल्कुल आपने सही सुना है इस दौरान एक स्वस्त व्यक्ति को भोजन नहीं करना चाहिए हाँ जो बच्चे हैं बीमार व्यक्ति हैं रोगी हैं और गर्वती मैलाए हैं उन्हें उनका वेदकाल साड़े 11 बजे से चलू होगा वो लोग साड़े 11 से पहले जो बीमार हैं या बच्चे हैं या अगर्वती मैलाए हैं वो साड़े 11 से पहले भोजन कर लें और स्वस्त व्यक्ति सूरुदय से लेकर रात्त्री 8 बच के 42 मिनट तक जो है उन्हें भोजन नहीं करना चाहिए ग्रहां के दौरान तो साथियों आपको ये जानकारी फ्टोरी सी अजीव और गरीब रोंग्टे खड़ी करने वाली लगी होगी लेकिन ये शक्त्त है यदि आप लाप चाहते हैं तो बोजन सुस्त व्यक्ति हैं तो ना करें इसी प्रकार की तमाम जानकारी आपको बराबर मिलती रहे इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले हाँ लोग भी इसका लाब ले सकें तो शेयर करना भी न भूले इस वर आपको हमेशा सुखी रखे धन्यवाद